उत्राखन रोडवेज अपनी सुविधाओं से ज्यादा यातरियों और स्टाफ को दुविधा देने के लिए सुर्खियू में रहता है। कभी वेबसाइट डाउन हो जाती है तो कभी गलत गाड़ियों की जानकारी वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाती है। इतनी परिशानी जिलने के बाद भी रिफंट के लिए यातरियों को ही दौड़ना पड़ता है। पिछले दिनों आपने सुना होगा कि रोडवेज ने नई टिकेट मशीन परिचालगों को सौब दी है। लेकिन नई मशीन सिरदर्द का विशय बन गई है। क्योंकि पिछले तीन दिनों से सर्वर डाउन होनी की बज़े से बसों को यातरा पूरी करने में देरी हो रही है। सर्वर ठीक से नहीं चलने की वज़े से टिकेट मैनुवल गाठे जा रहे हैं और ऐसे में देरी होती है। विभाग की लापरवाही के चलते परिचालक और यातरियों के बीच विवाद की इस्तिती भी पैदा हो रही है। मार्च के आखरी हफते से शुरू ही यह परिशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। परिचालकों का कहना है कि उन्हें टिकट भी काटना है और जातरियों की संख्या भी देखनी है और पूरी बस को भी भरना पड़ रहा है। मेरा नाम मुईत कुमार है मैं अल्दवानी डिपूम पर चालक हूं कानपूर मैनुवल गए थे हम वह सुबहरे साथ बज़े से आकर गई देखवा आप 11 बज़ने जा रहा है अभी कैट जमनी है नाम आप चेक हो रहा है। कि मसीन आने के क्या प्रॉब्लम है वैसे होता तो फिर हो जाते हैं सर्वार काम नहीं करता है तीन दिन से अब होतो है यह दौर महीं के लाप रहा है। कर दो